हालो फ्रेंट्स वेल्कम बैक तो माई चैनल और आज की इस वीडियो में मैं उन्बॉक्सिंग एंड डिटेल्स प्रोवाइट करने जा रहा हूं वीगाड कंपनी के 25 लिटर्स स्टोरेज वाटर हीटर का यह एक एलेक्ट्रिक वाटर हीटर है और इसका मॉडल है पेबल इस कंप्लेट डिटेल्स को जाने के लिए आप इस वीडियो को इन्ट तक देखिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कांड़ी सब्सक्राइब टू माई चानल लाइक एंसेर इस वीडियो तो फ्रेंड चली स जिसे हम इनलेट और आउटेट पाइप कहते हैं इस हीटर में प्रोवाइट की गए है दो साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारेंटी और सेवेन ये येर्स वारेंटी ओन इनर टैंक और फोर येर्स वारेंटी ओन हीटिंग एलेमेंट और ये हैं बॉक्स की अधर साइड और यहां पर देखी जा सकती है कुछ अधर डिटिल्स और यहां पर प्रोवाइट की गए इसकी टेक्निकल स्पेसिपिकेशन्स कैपेसिटी इसकी 25 लिटर्स है और वाटेज आप देख सकते हैं दो क्लिलोवाट तू थर्टी वोल्ट इस रिक्वाइड तू रन दिस वाटर हीटर और इस वाटर हीटर की एमर्पी है थर्टीन थ तो चली फिक लिए स्टाट करते हैं इसके उनबॉक्सिंग और देखते हैं वीगाट के 25 लिटर्स वाटर हीटर पैबुल को और इसके उनबॉक्सिंग हो चुकी है और यहां पर आप देख सकते हैं सारी यनिट्स जो अनबॉक्सिंग के बाद लती है सामने देखी जा सकती है 25 लिटर वाटर हीटर को और साथ में प्रोवाइट की गई है कुछ एसेसरीज यहां पर प्रोवाइट किया गया है दो कनेक्शन होज जो इनलेट एंड आउटलेट कनेक्शन के लिए यूज होगा और यह इसका यूजर मैनुबल एंड वारेंटी पेपर चार कलर में यह आवलेबल है और मैं आपको रेकॉमेंट करूँगा कि इस वाटर हीटर को यूज करने से पहले इस user manual का चीतर से बढ़ लें यह आपको help करेगी इस गीजर की सारी details को जानने में इसे कैसे install करना है और इसे कैसे operate करना है वो सारी details इस manual में provide की गई है जिस भी dealer से आप इसे purchase करें warranty paper पे सारी details जबूर feel करवाले यह आपको help करेगी इस water geezer की home service warranty को smoothly cover करने में और साथ में provide की गई है इसकी installation kit जो valve mount करने के लिए use होगी और साथ में देखी जा सकती है safety valve आई आप इस water heater को सारी side से closely देख लेते हैं आप कर दो कर दो कर दो और यह है इसकी back side और यहाँ पे आप देख सकते हैं wall mount के लिए bracket प्रवाइट की गई है और यहाँ पे आप देख सकते हैं दो connection point दिया गया है इनलेट अज़ आउटलेट के लिए और साथ में एक sticker दी गई है जिस पे important information प्रवाइट की गया है दोनों connection house pipe इसमें fix हो जाएगे और यहाँ पर देखी जा सकती है functional knob को mains और hitting के लिए दो indicator दी गई है knob को कुछ इस तरह से move करके इसके temperature को set किया जा सकता है minimum and maximum आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये move होता है और इस तरह से move करके आप इसे max पे set कर सकते है तो friends ये थी we got company के 25 liters electric water heater पेवल की complete details और I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और जानकारी मिली होगे एक नए water geezer के बारे में अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को subscribe जरूर कीजे इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने friends के साथ ज्यादा ज्यादा शेयर कीजिए किसी भी clarification के लिए आप मुझे comment कर सकते हैं मैं कोसिस करूँगा उस comment के उपर जल से जग रिपलाई करूँ so thank you so much guys for watching this video thank you so much